ज्वाली पुलिस थाना के अंतरगत कोटला पुलिस चौकी के अधीन 22 मील रानी ताल रोड़ पर नड़ोली में देर रात एक सड़क दुरगटना में दर्धनाक हादसा हुआ जिसमें दो परिवारों के घर के चिराग बुझ गए रानी ताल से 32 मील की और जा रही एक कार ने एक सकूटी व दूसरी कार को टक्कर मार दी टक्कर मारने के बाद कार नाले में गिर गई जोरदार भिरत में एक सकूटी सवार ने मौके पर ही दम तोड़ दिया वहीं दूसरे घायल स्कूटी सवार को स्थानिय लोग शाहपुर अस्पताल ले गए लेकिन दूसरे युवक की भी अस्पताल में मौत हो गई मृतकों की पहचान अनिल कुमार 26 वर्षिय वह मोहित कुमार 21 वर्षिय निवासी रईत के रूप में हुई है जानकारी के मुताबिक दोनों युवक नढ़ोली में एक कारेक्रम में आई हुए थे और दुकान से समान लेने जा रहे थे कि वापिस में एक विपरीद दिशा से आतिकार ने टक्कर मार दी वहीं मौके पर पुलिस चौकी कोटला को सूचित किया गया चौकी प्रभारी कोटला राजकुमार पुलिस टीम के साथ मौके पर पहुँचे एसपी नूरपुर अशोक रतन ने बताया कि पुलिस ने केस दर्ज कर लिया है और दोनों युवकों के शवों का पोस्ट मार्टम करवा कर परिजनों को सौप दिया जाएगा हिमाचल प्लस न्यूज के लिए ज्वाली से राजेश कॉंडल की रिपोर्ट क्थагाश का आएल़िए और कुएंया हिमाचल प्लस ने कि एपक लिए जिए. कि लिए जय के लिए सकत्या